जटिल समस्या हो या भाग्य वाधा हो व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिन्ता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव पाये अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान, एक जानमाना और विश्वस्तिय नाव आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी काशी के चार सो वर्ष पुराने, प्रतिश्ट्रे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठ वी बिड़ी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनाथ शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर या फिर फोन पर अपॉंट्मेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर वीमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com पर नमस्कार मैं हूँ वैभवनाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मितनों आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं दरिद्रता दुरभागी को दूर करने और सौभागी को बढ़ाने के परंपरागत कुछ ऐसे सरल और चमतकारी उपाई और टोटकों के बारे में जिनको प्रयोग में ला करके आप घर बैठे बिना किसी बड़े खर्च के दरिद्रता से और दुरभाग्य से मुक्ति पा सकते हैं और सौभाग्य का आमंत्रन कर सकते हैं हर व्यक्ति धन कमाने का प्रयास करता है कुछ व्यक्ति सफल होते और कुछ लोग सफल नहीं हो पाते आज मैं आपको कुछ ऐसे ही सरल उपाई बताने जा रहा हूँ जिनने आज माने से अवश ही शुभफल आपको प्राप्त होगा सबसे पहला उपाई यह है कि भोजन करने से पहले कुट्टे या गाय के लिए एक रोटी निकाल देनी चाहिए आपको कभी भी आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा प्रते गुरुवार को तुलसी के पौदे में कच्चे दूद का अर्ग समर्पित करना चाहिए इससे घर में आथिक संपन्नता और सम्रिद्धी व्रिद्धी आती है शुकलपक्ष की पंचमी को घर में श्री सूक्त की रिचाओं के साथ हवन की कुछ आहूतियां देने से घर से ददधता दूर हो जाती है हिंदू मास के आरंब में शुकलपक्ष के पहले बुद्धवार की रात में कच्ची हल्दी की गांठ बांध करके भगवान कृष्ण को आपको समर्पित करना चाहिए अगले दिन उसे पीले धागे में बांध करके अपनी दाहिनी भुजा में आप धारन कर ले ये बहुत अमोग कवच होता है आपका दुख और दारिद्र से फिर इसके बाद कभी वास्ता नहीं पड़ेगा शनिवार को अपने पलंग के नीचे एक बरतन में सरसों का तेल रखें अगले दिन उस तेल में उड़त की डाल के गुलगुले बना करके गाय को, कुत्तों को और गरीबों को खिला देने से आपकी गरीबी दूर होती है दरद्रता दूर होती है और मा लक्षमी के आगमन का रास्ता साफ होता है गूलर के व्रिक्ष की जड़ को कपड़े में लपेट करके चांदी के कवच में धारण करने से अगर आप गले में पहनते हैं तो आर्थिक संपन्नता आती है लक्षमी आकरशन का ये कवच कहा जाता है कोई भी व्यक्ति यदि अपनी तिजोरी में नौ लक्षमी कारक कौणिया और एक तांबे का सिक्का रखे तो उसकी तिजोरी में धन हमेशा भरा रहता है नियमित रूप से केले के पेड़ में जलर्पित करने से और देशीगी का दीपक जलाने से दुख और दारिदर से मुक्ति मिलती है सुख और संपन्नता आपके घर में प्रवेश करती है तो मित्रों आशा करता हूँ कि ये छोटे-छोटे सुझाव छोटे-छोटे उपाय आपको बहुत पसंद आ रहे होंगे आप सभी से आग रहे कि आपने अगर मेरा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और जब भी आप मेरा वीडियो देखते हैं तो इसे लाइक और शेर करना न भूलें इसी शुब कामना के साथ कि आपका जीवन सुख में बना रहे हमारी आपकी पुना बहुत जल्दी मुलाकात होगी तब तक के लिए मुझे आग्या दीजे और आप देखते रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैपपन नमस्कार जटिल समस्या हो या भाग्ये बाधा हो व्यापार नौक्री शादी की समस्या करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाभा पाईए अपनी समस्त जोतिशिय तथा वास्तु समस्याओं का सरल चमतकारी प्रभाविशाली समाधान एक जहनमाना और विश्वस्तिय नाप आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिश्ठे और अंतर राष्ट्रे अख्याती प्राव राज जोतिशी परिवार की आठवी भीडी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा व्यक्तिकर्द या फिर फोन पर अपॉंट्पेट लेने के लिए कॉल करें 9818-300-146-9990-724-131 या फिर इमेल करें sharma.webhub at the rate gbill.com